तिरे मित्मार, चगचगपार, चगचगपार A dog is considered man's best friend. कुटे इंसान के सबसे वफादार और अच्छे मित्र माने जाते हैं. इनकी समझदारी और वफादारी के कारण ही लोग इने पालते भी हैं और अपने घर के सदसी की तरह ही ट्रीट करते हैं. क्यूट दिखने वाले पपीज और चोटे आकार के कुटे तो सब को पसंद होते हैं. लेकिन कुछ लोग पालने के लिए हमेशा ऐसे जानवरों को ही चुदते हैं जो की खोखार और खतरनाक हों. पूरी दुनिया में कुटों की करीबन 300 से भी जादा अलग-अलग तरह की प्रजातियां हैं जिसमें चीटे से भी तेज रफ़तार वाले कुटों से लेकर इंसानों की तरह ही समझदार और किसी जंगली जानवर से भी जादा जान लेवा कुटों की ब्रीड्स शामिल हैं. ये कुटे इतने खतरनाक होते हैं कि अपने मालिक के एक इशारे पर ही किसी भी दूसरे व्यक्ति को दो हिस्सों में चीर कर अलग कर दें। कुटों की इन प्रजातियों में बड़े आकार के कुटों से लेकर मशीन की तरह मजबूत जबडे से चीर फार कर देने वाले काई बार इनका दिमाग खराब हो जाने पर खुद इनके मालिक को भी इने काबू में कर पाना असंभव हो जाता है। और ऐसी स्तिथी में ये आसपास के लोगों के लिए जानलेवा थाबित हो सकते हैं। कुटों का कई बार इतना खतरनाक हो जाना और लोगों की जान तक ले लेने की वज़ा से कई देशों की सरकार ने इन्हें बैंग भी कर दिया है, यानि कि इन्हें पालने पर प्रतिबंद लगा दिया गया है। और कुछ जगाओं पर इतनी खतरनाक कुटों की नसल को पालने के लिए लाइसेंस और सर्टिफिकेशन की भी जरूरत पड़ती हैं, क्योंकि ये कुटे अपने आप में किसी जानलेवा हतियार से कम नहीं। आईए जानते हैं दुनिया भर में पाई जाने वाले कुछ बहुत ही खुँखार और जानलेवा कुटों की प्रजातियों के बारे में, जिनने देखते ही लोग अपना रस्ता बदल लेते हैं। Wolf-Dog Hybrid कुटों की एक ऐसी प्रजाती है, जो की एक आम कुटे के साथ असली जंगली भेडिये से ब्रीड करके बनी है। Forbes की एक रिपोर्ट के मताबिक ये प्रजाती दुनिया की दस सबसे खतरनाक कुटों की नसलों में आती है। इनके अंदर भेडिये का DNA होने की वज़ा से इनका बरताव जंगली भेडिये से काफी मिलता जुलता है। भेडिये जंगलों और बरफीने इलाकों में रहने वाले सबसे हुखार हत्यारे जानवर माने जाते हैं। किसी को भी देखते ही मौत के घाट उतार देना इनके स्वभाव में होता है। इसलिए अक्सर इने देख लोग बहुत जादा देशत में भी आ जाते हैं। चोटे बच्चों को इस प्रजाती के कुत्तों से हमेशा बचा कर रखना पड़ता है। क्योंकि ये इनसान के चोटे बच्चों को एक शिकार की नजर से ही देखते हैं। टोसा इनू आकार में विशाल और वजन में भारी भरकम कुत्तों की इस नसल को फाइटर ब्रीड या डॉग अफ़ दिस सामुराइ भी कहा जाता है। ये कुत्ते बहुत ताकत पर हैं और इनका वजन 90 किलो तक हो सकता है। बेहच शक्ती शाली और घुसे वाले ये कुत्ते अपने आसपास किसी अज्यान व्यक्ती और दूसरे जानवरों की मौजूदगी बिलकुल पसंद नहीं करते। इसलिए जो लोग इने पालते हैं उनके घर में मौजूद दूसरे सभी जानवर जैसे की तोता, कबूतर, गिनी पिग तथा अन्य पालतू जानवरों को इनसे बचा कर रखना पड़ता है। जो कभी भी बेकाबू हो सकता है और खुद मालिक भी अपने मतलब के लिए अपने इस कुट्टे के जरीये हमला करवा कर किसी की जान भी ले सकता है। जब भी खतरनाक कुट्टों की बात की जाती है तब अमेरिकन पिट्बूल का नाम आता ही है। पूरी दुनिया में पिट्बूल के जैसी दूसरी कोई भी कुट्टों की प्रजाती नहीं है। ये कुट्टे अच्छे होने के साथ साथ बेहद खतरनाक भी हो सकते हैं। इनके जबडे में इतनी ताकत होती है कि कोई भी चीज इनके मुँ में एक बार आ जाये तो उसे ये आसानी से नहीं छोड़ते। घातक और जानलेवा होने की वज़ा से कई देशों के क्रिमिनल्स ने इन कुट्टों से लोगों पर हमला करवा कर उन्हें जान से मारने के लिए पालना शुरू कर दिया था। जिससे इन कुट्टों की काफी बदनामी हुई और इने हत्यारी की नजर से देखा जाने लगा। आकार में छोटे होने के बावजूद भी ये एक जटके में किसी भी व्यक्ति को गंभीर रूप से जखमी कर सकते हैं। इन कुट्टों में कॉन्फिडेंस तो कूट-कूट के भरा होता है जिसकी वज़ा से ये कई बार बेहद उत्तेजक और आक्रमक हो जाते हैं। अग्रेसिव नेचर होने की वज़ा से इने पालने वाले को बचपन से ही इने सोशलाइस करना यानि की दूसरे लोगों से घुलना मिलना सिखाना पड़ता है क्योंकि इनके घुस्से के आगे किसी की नहीं चलती। जिद्धी सोभाव के कारण अगर ये किसी दूसरे कुत्ते पर हमला करके उसे मारने की ठान लें तो खुद मालिक भी इने ऐसा करने से नहीं रोक सकते। पिटबुल अपने अटैक्स के कारण दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं। बेकाबु होकर लोगों पर हमला कर देना, दूसरे जानवरों और लोगों को गंभीर रूप से घायल कर देना। ये सब सही से ट्रेनिंग ना होने और मालिक की लापरवाही का नतीजा होता है। पिटबुल एक फाइटर ब्रीड के कुत्ते माने जाते हैं। इसलिए चाहे जितनी ट्रेनिंग दी जाए, दूसरों पर अटैक करना इनके खून में होता है। यही वज़ा है कि इन्हें मायामी की डेट काउंटी जो की फ्लॉरिडा में स्थित है और उंटोरियो कैनिडा और साथ ही दूसरे कई देशों में पूरी तरह बैन कर दिया गया है। ब्राजेल में पाए जाने वाले ये कुत्ते अपनी सूपर्ब ट्रैकिंग अबिलिटी, आक्रमक्ता और अपने घुसेल स्वभाव के लिए जाने जाते हैं। और इस प्रजाती का केवल एक कुत्ता ही शिकारी जानवरों की भीड को भगाने के लिए काफी होता है। कई बार चिड़ जाने पर ये अपने मालिक के कंट्रोल से भी बाहर हो जाते हैं और इने घुसा आ जाने पर इनका मालिक भी इन से दूर रहना सही समझता है। कुत्ते अंजान लोगों को बहुत कम पसंद करते हैं और साथ ही भौकने से जादा ये हमला करने पर जादा विश्वास रखते हैं। इन कुत्तों को लड़ा को कुत्टे भी कहा जाता है क्योंकि इनकी जिंदिगी का मेन मकसद ही लडाई करना होता है और इसी लिए इन्हे पाला भी जाता है। और इनका वजन 70 किलो तक हो सकता है अजनबियों के बीच में जाते ही ये कुत्ते बहुत हाइपर एक्टिव और किसी भी वक्त हमला करने के लिए तैयार वाली स्तिथी में आ जाते हैं बहुत जादा शक्तिशाली होने की वज़ा से इन्हें कंट्रोल कर पाना बहुत मुश्क सन 2001 की बात है सिन फ्रैंसिसको के घर में इस ब्रीड के एक जोड़े को उनका कोच ट्रेन कर रहा था इस दोरान दोनों गुत्ते बहुत आक्रमक हो गए और अपने ट्रेनर पर हमला करके उसे मौत के घाट उतार दिया जिसकी वज़ा से इन गुत्तों की ब्रीड बहुत इन कुत्तों का इस्तिमाल आज जादा तर्फ पुलिस और मिल्ट्री के के नाइन यूनिट में किया जा रहा है इसलिए ये कुत्ते सर्च इन ब्रैसकी डॉग्स और गार्ड डॉग्स की श्रेनी में आते हैं वैसे तो ये कुत्ते बहुत ही अच्छे तथा वेल मैनर्ड हो हो सकते हैं इन कुत्तों को पालना अपने आप में एक बेहत कठिन काम है क्योंकि इन्हें रहने के लिए बड़ी जगा चाहिए होती है और खुला माहूल इन्हें जादा पसंद आता है दूसरे लोगों से मिलना जुलना इन्हें बच्पन से ही सिखाना पड़ता है क्योंकि इनका एक बार का अटैक ही किसी भी व्यक्ति को सीधा हॉस्पिटल पहुँचा सकता है इन कुत्तों को बहुत प्यार से रखना पड़ता है क्योंकि स्वभाव में ये बहुत डॉमिनेटिंग होते हैं इसलिए दूसरे कुत्तों को देखते ही ये उन्हें डराने लगते हैं पालना पसंद करते हैं डॉगो अर्जिंटीनो बड़े आकार के सफेद मस्किलर डॉग्स होते हैं ये अपने शरीर की ताकत और शिकार करने की खूबी के लिए जाने जाते हैं अर्जिंटीना में विक्सित हुई कुत्तों की इस नसल का इस्तेमाल शुरुवात में विशाल जंगली सूर, मचलियों और दूसरे जानवरों के शिकार के लिए इस्तेमाल किया जाता था लेकिन इतने ताकत पर कुत्तों को शुरू से ही इनसानों पर हमला नहीं करने की ट्रेनिंग देना बहुत जरूरी होता है कई देशों में इन कुत्तों को डॉग फाइट्स में भी शामिल किया जाता है और यकीन मानिये डॉगो अर्जिंटीनो को किसी भी फाइट में हारना बिलकुल पसंद नहीं। बेकाबू होने पर ये कुत्ते किसी भी इनसान की जान तक ले सकते हैं इसलिए इने पालना कोई आसान काम नहीं। खतरनाक होने की वज़ा से कुत्तों की ये नसल औस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड और पोच्चुगल सहित अन्य देशों में बैंड है। आकार में बड़े और बेहत धीली तवचा वाले ये कुत्ते अपनी प्रोटेक्शन स्किल्स के लिए जाने जाते हैं। ये इनसानों के परिवार, घर और प्रॉपरटीज का बचाव और रखवाली करने में माहिर होते हैं। इन कुत्तों की उरिजिन इटली से है, जहां पुराने समय में इन्हें one-on-one gladiators के साथ बेहत भीश्म और खून खराबे वाली लड़ाई के लिए इस्तमाल किया जाता था। Romans तो इन कुत्तों को war dogs के रूप में भी इस्तमाल करते थे और जंग के मैदान में अपने साथ ले जाया करते थे। Harry Potter मूवी में Hagrid के पास जो बड़े आकार का हमेशा राल टपकाता हुआ कुत्ता दिखाया गया है, वो Neapolitan Mastiff ही है। असल में ये कुत्ते काफी निडर और अपने परिवार तथा मालिक और घर के प्रती एक्स्ट्रीमली प्रोटेक्टिव होते हैं। ये कुत्ते के वल जरूरत पढ़ने पर ही भौगते हैं और छोटी सी अंजान हलचल से तुरंत सतर्क हो जाते हैं। इन कुत्तों का इतिहास जंग और लडाईों से जड़ा होने की वज़ा से इसमें दर्द और जखमों को सहन करने की ख्षमता दूसरे कुत्तों के मुकाबले कई गुनाज जादा होती है। और साथ ही इनने अपने मालिक को प्रोटेक्ट करने के लिए अलग से ट्रेनिंग देने की भी ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये चीज इनके अंदर जन्ब से ही आ जाती है। वैसे तो ये कुत्ते बहुत समझदार होते हैं लेकिन कई स्थितियों में इनने मालिक को छोड़ कर घर के दूसरे सदस्यों पर हमला करते देखा गया है। खास कर कम उम्मुर के बच्चों और छोटे बच्चों के प्रती ये ज़ादा आकरमक हो जाते हैं। इसलिए सिंगपोर तथा रोमेनिया जैसे देशों में इन्हें पालने पर एक खास सर्टिफिकेट तथा लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है। कुत्तों की ये प्रजाती उन लोगों के लिए बिल्कुल नहीं हैं जिन्होंने पहले कभी कुत्ते नहीं पाले। क्योंकि इस तरह के खतरनाक कुत्तों को पालने के लिए हर एक दिन इन पर ध्यान देने की जरूरत होती है। बैंडॉग का बरताव पूरी तरह उसके पालन पोशन पर निर्भर करता है। ये कुत्ते शक्ती शाली होने के साथ साथ बहुत घुसैल और बेहत प्रोटेक्टिव भी होते हैं। मजबूत होते हैं जो एक बार किसी चीज को पकड़ लें तो जब तक उनकी मर्जी ना हो तब तक उसे छुड़वाना असंभव है। आसपास बच्चों या दूसरे कुत्तों की मौजूदगी में ये डॉग्स जादा सतर्क और आक्रमक बन जाते हैं। और अपने चालाग दिमाग से कई बार ये अचानक हमला भी कर देते हैं। ये कुत्ते अपने आप में किसी हतियार से कम नहीं। इसलिए कई देशों में इन्हें पालना पूरी तरह प्रतिबंदित है। टिबिटिन मैस्टिफ बड़े आकार के भारी भरकम और घने बाल वाले कुत्ते होते हैं। इनकी गर्दन शेर की तरह घने बालों से घिरी होने की वज़ा से इन्हें लायन डॉग्स भी कहा जाता है। पहाडी क्षेत्र के ये कुत्ते ताकतवर और विशालकाय होने की वज़ा से शुरुवात में भेडों की रखवाली के लिए इस्तमाल में लाये जाते थे। ये इन पश्यों को भेडियों, चीतों, भालियों और टाइगर्स से बचा कर रखते थे। ये आम कुत्ते नहीं जिनके साथ मस्ती की जाए। गुस्सा आने पर किसी भी व्यक्ति या किसी भी जानवर को अपनी ताकत और जबनों के जरिये बुरी तरह चीर फाड़ कर सकते हैं। प्वजूद भी ये बहुत ज़ादा एक्टिव होते हैं। तो ये थे दुनिया भर में पाए जाने वाले कुछ सबसे खतरनाक कुत्ते। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए जननात फैक्स को सब्सक्राइब करें। और बेल आइकन दबा कर नोटिफिकेशन को अन करना ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अग्ग्ग। अग्ग।